हलो दोस्तों वेलकम बैक टुमाय चैनल मैं हो वीनेश पाल और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं डिविदेंट्स के बारे में तो सबसे फेले में आपको वता हूँ डिविदेंट्स क्या होते हैं, किस तरह की कंप्रेंज हमें डिविदेंट्स देती हैं और इस dividend को लेने के लिए हम लोग क्या का सकते हैं नॉर्मली दोस्तों share market में profit लेने के दो तरह के होते हैं सबसे पहला तो बहुत सिंपल होता है कि कि किसी भी share को कम price पर खरीदो और इसे higher में बेचके profit बुक कर लो और दूसरा वही होता है दोस्तों dividends जिसके थुरू हम लग profit कमा सकते हैं दोस्तों अगर छोटे शब्दों में बता हूं तो dividends में profit का एक party होता है जिसको company अपने shareholders के बीच में बाट देती है कोई भी जो profitable company होती है जो वो profit कमाती है उसके पास उस time दो choices होती हैं कि या तो वो उस profit को अपनी company में लगा कि company का business expand कर दे या फूर इस profit में से थोड़ा सा इससा अपने पास रखकर बाकि अपने shareholders के बीच में बाट दे अब जो यह profit होता यह किस तरीके सा बाटा जाता है अब मैं आपको बताता हूं माल लेजे किसी company ने 100 करोड का profit कम है एक quarter में उसने 50 करोड रुपे अपने पास रख लिए आगे business को expand करने के लिए और बाकी 50 करोड रुपे ने decide गया कि वो अपने shareholders के बीच में अज़र डिवेडेंट बाटेंगे अप company के पास माल लेजे एक करोड शेर है और company को बाटना है पचास करोड रुपे का dividend तो company अब इस 50 करोड रुपे के dividend को एक करोड शेर होलडर से divide कर देगी तो दोस्तो जब आप उस 50 करोड की profit को 1 करोड share से divide करेंगे तो आपके पास 50 रुपे की value निकल के आईगी अब उस 50 रुपे की value का ये मतलब होता है कि company हर shareholder को 1 share पे 50 रुपे का dividend पे करेंगे अब मालनेज़े अगर आपके पास उस company के 10 share हैं तो आपको 10 share के हिसाब से company 500 रुपे का dividend पे करेंगे मगर हाँ दोस्तो एक बात हमेशे याद रखना ज्याद अतर profitable एंड mature companies ये अपने shareholders को dividend बाटती है और ये हमेशे fix नहीं होता कि कोई भी profitable company है तो वो हमेशे अपने shareholders को dividend दे अब मैं आपको ओता हूंगा दोस्तो आप किसी भी share से आप इस dividend को कैसे ले सकते हैं इसके लिए दोस्तो आपको थोड़ी सी research करने पड़ेगी आपको पता लगाना पड़ेगा कि कौन-कौन से ऐसी profitable companies हैं जो अपने shareholders को annually dividend pay करती हैं और आपको उनी तरह की companies में अपना पैसा invest करना पड़ेगा इस तरह की listeners आपको internet पर भी बहुत easily मिल जाएगी और आप उसके थूरू अपना पैसा invest कर सकते हैं इन companies में और हाँ दोस्ते एक जरूरी बात और जब भी company ये dividend देती है तो ये dividend का जो आपको पैसा होता है ये आपके DMAT account में नहीं आता ये हमेशा डारेक्ट आपके bank account में चले जाता है ये company के ओपर depend उड़ता है कि company कितनी profitable है और company उसी हिसाब से अपने share of dollars को dividend बाठती है कोई-कोई company साल में एक बार dividend देती है और वहीं कोई-कोई company साल में दो-दो-तिन-तिन बार भी dividend देती है आशे करता हूँ दोस्तों आपको समझ माया हुआ कि dividend का मतलब क्या होता है और किस तरीके से dividend काम करता है company पे करती है और आप इसको किस तरीके से ले सकते हैं अगर वीडियो अच्छे लगी हो दोस्तों तो वीडियो को like करें और अपने दोस्ते का share ज़रूर करें और comment में आपके यह बताएं कि अगले बारे हम किस तरीक पर अपने वीडियो बनाएं